फ्रेंड्स नमस्कार। सिक्सटी एट्थ बीपीएससी प्रीलिम्स परीक्षा बहुत ही नज़दीक है। ऐसे में करंट अफेयर की स्ट्रेटजी पर हम इस वीडियो के माध्यम से बातचीत करेंगे आपसे। सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी और आगामी किसी भी परीक्षा में बिहार सिविल सर्विसेज के यदि आप बैठना चाह रहे हैं तो खासकर करंट अफेयर के लिए एक अलग अप्रोच, एक अलग स्ट्रेटजी और एक अलग ही बुक लिस्ट की आवश्यकता होती है। इसीलिए मैं आप लोगों को इस वीडियो में कुछ गाइड करने जा रहा हूँ। ध्यानपूर्वक इस वीडियो को सुनें और उसे अपने स्ट्रेटजी में शामिल करने की कोशिश करें आप लोग। देखिए, हमने आप लोगों से कहा था कि सिक्सटी सेवेंथ री एग्जामिनेशन में ये ओरिजिनल प्रश्न पत्र है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, सेट डी का हमारे पास में ये पीडीएफ है। यदि आपके पास भी इसी तरह का ओरिजिनल प्रश्न पत्र हो, सेट कोई भी हो, तो प्रश्न आपको मैच हो ही जाएंगे जितना मैं बता रहा हूँ। हमने कहा था कि 45 प्रश्न करंट अफेयर के पूछे गए थे री एग्जामिनेशन में, और ये बहुत मायने रखता है क्योंकि आउट ऑफ 150 अगर 45 क्वेश्चन, इसका मतलब समझ रहे हैं, लगभग वन थर्ड क्वेश्चन हो जाता है। यदि ये 50 होता तो वन थर्ड होता, तो लगभग वन थर्ड क्वेश्चन हो जाता है। इसलिए ये सिक्सटी एट्थ बीपीएससी में इस बार चूंकि नेगेटिव मार्किंग अब लॉन्च कर दिया गया है तो बहुत ही महती भूमिका निभाएगी। इसीलिए आप लोगों को ये सभी 45 क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उसको देखना है और उसकी प्रकृति को समझना है और उसी के अनुसार करंट अफेयर इस बार पढ़ें आप लोग। हम बताएंगे इसके सोर्सेज के बारे में कि कहाँ कहाँ से आप किस किस मैगजीन से पढ़ेंगे और कैसे पढ़ेंगे, और हमारे द्वारा भी कुछ नोट्स दिए जा रहे हैं उसको भी दिखाया जाएगा वीडियो के माध्यम से कि उससे कितने प्रश्न करंट अफेयर के आ रहे हैं, कैसे 100% क्वेश्चन टैली कर जाते हैं हमारे, वो भी हम दिखाएंगे। पहले हम इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं कि करंट अफेयर के कितने प्रश्न इस बार सिक्सटी सेवेंथ री एग्जामिनेशन जो 30 सितंबर को हुई थी उसमें पूछे गए थे। आइए हम देख लेते हैं एक एक करके प्रश्न। आप भी अपना सेट निकाल लें अथवा इसी में से देख सकते हैं आप, कोई भी सेट हो फर्क नहीं पड़ता है, प्रश्न उतने ही होंगे जितना हम दिखाएंगे आपको। सबसे पहला प्रश्न सेट डी का करंट अफेयर का शुरू होता है 49 नंबर से। आप देखिए, हम 45 क्वेश्चन आपको काउंट कराएंगे। ये पहला प्रश्न है, इसमें पूछा गया था 16वें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य हैं। हम प्रश्नों की प्रकृति पर केवल बातचीत कर रहे हैं, प्रश्न के अंदर नहीं जा रहे हैं, अर्थात उत्तर में नहीं जा रहे हैं। पहला प्रश्न हो गया। दूसरा प्रश्न देखिए, आप जानते हैं योजना परियोजना से अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो वो सभी करंट अफेयर के ही प्रश्न होते हैं। देखिए, राष्ट्रीय पेंशन योजना से प्रश्न पूछे गए हैं तो दूसरा प्रश्न हो गया आपके सामने। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 53 और 54, ये दोनों देखिए करंट अफेयर के क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है बजट 2022-23 से। हमने कहा आपको कि हम प्रश्न की प्रकृति पर अंदर अभी बातचीत नहीं करेंगे। यहाँ पर वित्त वर्ष 2021-22 यानी टैक्स जीडीपी का अनुपात पूछा गया है, ये आ, उसका क्वेश्चन है, क्या कहते हैं, इकोनॉमिक सर्वे का। तो आपने देखा कि 52, 53, 54, 3 और एक 49, चार क्वेश्चन हो गए। उसके बाद आगे देखिए देखिए 55 नंबर क्वेश्चन देखिए, कहता है कि वस्तु वर्गीकरण और समूहों के अनुसार विश्वव्यापी निर्यात में पूछा जा रहा है। तो आयात निर्यात के जितने भी प्रश्न होते हैं वो सभी जो है करंट अफेयर के प्रश्न माने जाते हैं। 55, 56 देखिए चतुर्थ अग्रिम अनुमान के अनुसार पूछा जा रहा है वर्ष 2021-22 में भारत में गेहूं का कुल उत्पादन कितना है पूछा गया है। देख रहे हैं आप लगातार क्वेश्चन। फिर 56 नंबर क्वेश्चन आपने देखा। 57 देखिए जीवंत ग्राम कार्यक्रम, वाइब्रेंट विलेजेस कार्यक्रम, ये आपके बजट आर्थिक सर्वेक्षण सेंटर का जो है उससे प्रश्न आया हुआ है, उसमें ये योजना लॉन्च की गई थी। आगे देखिए 58 नंबर क्वेश्चन भी देखिए, बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार गलत कथन को चुनना है, यानी आप देख रहे हैं इकोनॉमिक सर्वे से प्रश्न आए हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए 58 हो गया। 59 देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शहरीकरण के बढ़ बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार में निम्न जिलों का सही क्रम, ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है क्योंकि ये आर्थिक सर्वेक्षण में आया हुआ था इस बार। उसके बाद देखिए वित्तीय वर्ष 2022-23 से प्रश्न आए हैं। आप देख रहे हैं किस प्रकार लगातार क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के आए हैं, हम आपको काउंट करवा रहे हैं, एक ही साथ करवा देंगे। पहले आप देखिए 61 नंबर देखिए कि वह विकल्प चुनिए जो बिहार में सात निश्चय भाग टू, ये बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण में इस बार दिया गया था ये प्रश्न, तो और ऐसे भी करंट अफेयर में आप लोग पढ़े होंगे। 62 नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रति व्यक्ति आय के अवरोही क्रम में, ये बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण का प्रश्न है। 62 हो गया। 67 नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अड़सठ सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए, अड़सठवें दौर के आधार पर गरीबी अनुमान के बारे में निम्न कथन आ, में जो सत्य नहीं है उसको पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। अड़सठवें दौर आ, जो एन एस एस ओ यानी नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के अड़सठवें दौर के बारे में बात कर रहा है, तो इसमें से आपको सेलेक्ट करना था आंसर। ये भी करेंट कंटेक्स्ट का ही प्रश्न है। 64 नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए निम्न में से पूछा जा रहा है कि भारत में सूक्ष्म उद्यम को आंशिक रूप से परिभाषित करता है। ये किसी भी तरह की जो परिभाषा है वो इस तरह के परिभाषा जो है करंट अफेयर में ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखेंगे जब परिभाषाएं, जब बिहार सरकार कोई इस तरह की विधेयक लाती है या फिर कैबिनेट से कोई डिसीजन पास होता है उसके डेफिनेशन को चेंज किया जाता है, तो उस सब तरह के प्रश्न को डाले जाते हैं यहाँ पर। ये आप कई सारे जो टीचर हैं या फिर कई सारे स्टूडेंट इस तरह के प्रश्नों को कहाँ लेकर चले जाते हैं, वो वो लेकर चले जाते हैं उसमें इकोनॉमिक वाले सेक्शन में, जो कि गलत है। इस सब तरह के प्रश्न इकोनॉमिक सेक्शन से नहीं पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखेंगे आप लोग। 64 हो गया। उसके बाद देखिए 65 नंबर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना से पूछा गया है, दो योजना से, एक पहले भी हमने दिखाया आपको पूछा गया था एनपीएस से, और एक यहाँ पर पूछा गया है 65 नंबर क्वेश्चन। 66 नंबर क्वेश्चन देखेंगे आप तो ये जो है हिस्ट्री का शुरू हो जाता है यहाँ से। देखिए बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व किसने किया था, आगे 15 क्वेश्चन हिस्ट्री के ही मिलेंगे। तो हमने अभी आपको दिखाया क्वेश्चन नंबर 49 ध्यान देंगे। उसके बाद 52 से लगातार जो है 65 नंबर क्वेश्चन तक हमने दिखाया। यदि हम 49 को 51 नंबर क्वेश्चन पे रखते हैं तो 51 से लेकर के 65 यानी 15 क्वेश्चन हो गए टोटल, ठीक है। यहाँ पर आपने करंट के टोटल 15 क्वेश्चन देखे हैं। अभी आगे दिखाता हूँ मैं, 30 क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा। 121 नंबर प्रश्न पर हम सीधे चले आएंगे और वहाँ से 150 नंबर प्रश्न तक करंट अफेयर के हम एक एक प्रश्न नहीं दिखाएंगे आपको, बल्कि हम सिर्फ थोड़ा सा ये दिखा रहे हैं ताकि आपको यकीन हो और करंट अफेयर पर आप थोड़ा अधिक समय दें। आप सिक्स वन ट्वेंटी वन देखिए, one twenty number question current affair के नहीं होंगे, मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। देख सकते हैं आप, संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण इसमें विभव परिवर्तन होता है, इस घटना को क्या कहते हैं पूछा गया है, यह साइंस का क्वेश्चन है। 121 नंबर क्वेश्चन को आप देखिए ठीक से, यहाँ से करंट अफेयर का क्वेश्चन शुरू हो जाता है। आपने देखा पहले 15 प्रश्न उधर ऊपर 49 से लेकर 65 तक का क्वेश्चन जो था, केवल 51 नंबर क्वेश्चन को छोड़कर, तो ये क्वेश्चन आपने देखा 15 क्वेश्चन करंट के पूछे गए थे। फिर 121, 122 लगातार आप देख सकते हैं, 124 ये भी पूछा गया है, 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर किसने हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया था। 25 देखिए, केंद्र की नई शिक्षा नीति को लागू करने की प्रक्रिया शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है पूछा गया है। यहाँ पर देखिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल तीन हज़ार रन को पार करने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन बने हैं। इस तरह के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सारे करंट कंटेक्स्ट के ही प्रश्न हैं। मैं आपको आगे भी दिखा दे रहा हूँ, हर एक प्रश्न दिखाना अब संभव नहीं है, आप चाहें तो आपके पास भी सेट होगा, आप देख सकते हैं। 123 नंबर प्रश्न देखिए, 30 जून 2022 के बाद महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर राज्यपाल के बारे में पूछा गया था, आ, मिलान करना था। उसके बाद आगे भी दिखा सकता हूँ मैं, आप देखिए 130 नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर, ठीक है, ये प्रश्न देखिए, ये प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा गया है, ये प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा गया है उपन्यास टॉम ऑफ सेंट के बारे में, रेत समाधि के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार प्राप्त हुआ था आ, उसके बारे में पूछा गया है। तो ये सारे करंट के ही क्वेश्चन हैं, देख सकते हैं यहाँ पर आ, मिलान करने वाला क्वेश्चन पूछा गया था, सूची एक सूची दो को 136 नंबर क्वेश्चन देखिए आप, 136 नंबर प्रश्न देखिए, 135 नंबर प्रश्न देखिए, बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्तमान में बिहार राज्य में शहरीकरण का स्तर पूछा गया है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार में खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है पूछा गया है। यहाँ पर बिहार के राज्यपाल, बिहार के मुख्य मुख्य न्यायाधीश, बिहार के मुख्यमंत्री, मुख्य चुनाव अधिकारी, ये सभी करंट के ही प्रश्न हैं। आप देख रहे हैं, मैं अब सीधा जो है आपको थोड़ा सा, आप चाहें तो वीडियो को रोक करके पॉज करके भी देख सकते हैं, ये सारे करंट के ही क्वेश्चन हैं, आप देख रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर 150 देखिए, लास्ट में हम आपको दिखाना चाहेंगे, ये भी करंट का ही क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। पूछा गया है आर्कटिक की जलवायु की निगरानी के लिए किस देश ने अपना पहला उपग्रह आर्कटिका एम लॉन्च किया है। यानी आपने देखा कि 121 नंबर प्रश्न से लेकर लगातार 150 नंबर प्रश्न तक करंट के क्वेश्चन है, यानी 30 प्रश्न है यहाँ पर, और इससे पहले हमने आपको दिखाया प्लस 15 प्रश्न दिखाया, तो कुल मिलाकर वन थर्ड आप कह सकते हैं लगभग 150 में 45 आउट ऑफ 150 क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के सिक्सटी सेवेंथ री एग्जामिनेशन में आए हैं।
इसलिए सिक्सटी एट्थ की परीक्षा आगे होगी। और मैं आपको बता दूं कि सिक्सटी सेवेंथ की जो एग्जामिनेशन हुई थी मई 2022 में, इसको भी थोड़ा सा जान लें आप, मई 2022 की जो पेपर हुई थी उसमें करंट अफेयर के क्वेश्चन 37 ही पूछे गए थे और इस बार जो है करंट अफेयर के क्वेश्चन 45 पूछे गए हैं। यदि इससे भी पहले आप जाएंगे, 67 से पहले 66 में जाएंगे आप, तो सिक्सटी सिक्स्थ बीपीएससी में करंट अफेयर के 49 क्वेश्चन पूछे गए थे। ध्यान देंगे आप लोग। इसीलिए यदि एक एवरेज निकालेंगे तो इतना मानकर चलिए कि 40 प्लस क्वेश्चन जो है आपको सिक्सटी एट्थ बीपीएससी में देखने को मिलेंगे। इसीलिए इसकी तैयारी बहुत अच्छे से करना जरूरी है, क्योंकि करंट में क्या होता है कि या तो आपको प्रश्न का उत्तर पता है या फिर नहीं पता है। तो ऐसे में फ़ायदा क्या होगा, चूंकि नेगेटिव मार्किंग अब आ गई है, तो आपको यदि उत्तर उसका पता है तो आप वहाँ पर एकदम श्योर रहेंगे कि हाँ ये मार्क्स हमको आ रहे हैं। लेकिन यदि पता नहीं है तो आप वहाँ पर एकदम से जो है उस मार्क्स को नहीं काउंट करेंगे और उसमें गलत उत्तर भी नहीं लगाएंगे, जिससे कि आपकी नेगेटिव होने का संभावना कम हो जाएगा। हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में या फिर किसी भी साइंस सब्जेक्ट में वो सब पढ़ते हैं, स्टैटिक जीएस, तो उसमें क्या होगा कि जैसे दूसरे स्टूडेंट मार्क्स गेन करेंगे उसी तरह आप भी कर सकते हैं। थोड़ा बहुत का डिफरेंस आएगा, यदि आप बहुत मेधावी छात्र हैं तो थोड़ा आप उसमें लीड ले सकते हैं। लेकिन करंट अफेयर में खासकर और मैथमेटिक्स वाले सेक्शन में यदि आप लीड ले लेते हैं, चूँकि अब नेगेटिव मार्किंग आ गई है, तो थोड़ा सा आपको अपने पढ़ने का जो स्ट्रेटजी है वो थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। आप मेरे हिसाब से करंट अफेयर प्लस मैथमेटिक्स पर ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि इसमें ये ऐसा स्कोरिंग सब्जेक्ट है कि हमने बताया कि करंट के 40 प्रश्न आएंगे और मैथमेटिक्स के 10 प्रश्न आएंगे। ये 40 प्लस ही रखकर चलिए, मिनिमम 40 की मैं बात कर रहा हूँ, अभी हमने दिखाया 45 प्रश्न आए हैं। तो कम से कम 50 प्रश्न आपके यहाँ से ऐसे हैं जिसमें आप एकदम या तो श्योर हैं या फिर आपको पता नहीं है। तो जैसे मैथमेटिक्स है तो उसका यदि डायरेक्ट आंसर आ गया तो आपके नंबर आ गए, और यदि नहीं आया तो आप जानबूझकर गलत क्यों लगाएंगे उसमें, तो नेगेटिव नहीं होगा आपका। उसी तरह करंट अफेयर का भी सेक्शन इस बार के लिए हो जाएगा आपके लिए। तो करंट अफेयर में भी वही करना है, या तो आपको पता है या नहीं पता है, तो जब पता है तो आप एकदम से उसको लेकर के चलेंगे। तो करंट अफेयर पर ज़्यादा मेहनत कीजिए मेरे हिसाब से, और मैथमेटिक्स को भी थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो 50 नंबर में अगर आप यहाँ पर 40 प्लस रहते हैं तो ये बहुत ही अच्छा स्कोर माना जाएगा, और यदि आप 45 के आसपास रहते हैं तो प्रीलिम्स परीक्षा आपका कोई नहीं रोकेगा, यदि आपका दूसरा सब्जेक्ट थोड़ा कमज़ोर भी है तब भी। लेकिन मैं कहूँगा कि 40 प्लस का एक एवरेज आप लेकर चलिए इस दोनों सब्जेक्ट में। बाकी के सब्जेक्ट पर भी हम स्ट्रेटजी आपसे शेयर करेंगे। और इसके ठीक बाद जो है अभी हम जैसे 45 प्रश्न आपको दिखाए हैं कि करंट अफेयर से प्रश्न आए हैं, तो इसमें अभी बजट से कितने प्रश्न आए हैं वो, और बजट से हमारे नोट से कितने प्रश्न आ, मैच किए हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। अभी जो अगला वीडियो आएगा उसमें आप लोगों को बजट से इस 45 प्रश्न में कितने प्रश्न आए हैं, 45 जो टोटल प्रश्न आए हैं उसमें बजट से कितने प्रश्न आए हैं, बजट और आर्थिक सर्वेक्षण से, वो हम दिखाएंगे। और अपना नोट्स भी हम आपको दिखाएंगे। हमने जो सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी री एग्जामिनेशन में स्टूडेंट्स को नोट दिया था उस नोट से कितने प्रश्न टकराए हैं बजट के। उसके बाद जो क्वेश्चन बचेंगे करंट अफेयर के, उसको भी हम फिर पीडी जिस्ट से दिखाएंगे आपको। और यह हम श्योर करते हैं आपको इस वीडियो, उस वीडियो को लाने से पहले ही कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि हमारा मैच किया है करंट अफेयर का, हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी नाइन नहीं, ध्यान रखिएगा, हंड्रेड परसेंट की हम बात कर रहे हैं। तो वो वीडियो भी अभी आप बहुत जल्दी देखेंगे। थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही।